Very good morning to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Educationkey eighty six में और रुख करते हैं एक नई रिक्रूटमेंट की तरफ। ये रिक्रूटमेंट है ये है दोस्तों Air India Air Transport Service Limited की तरफ से। देखिए लिमिटेड कंपनी है, यानी कि आपके लिए जो नौकरी निकाली गई है वो प्राइवेट सेक्टर की नौकरी है। लेकिन अगर आप इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं तो हम आपको सारी डिटेल बताएंगे इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन से जाके। जी हाँ, क्या है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कि कौन कौन से छात्र इसको आवेदन कर सकते हैं, क्वालिफिकेशन क्या है यहाँ पे, और इस फॉर्म को भरने के लिए कितना फीस आपसे लिया जा रहा है, इन सब के बारे में सारा डिटेल आपको इस वीडियो के माध्यम से हम शेयर करेंगे। तो आप भी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही लेटेस्ट जॉब अपडेट पाने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले अपने चैनल के माध्यम से आपको पहुंचा सके। तो हम हैं दोस्तों यहाँ पे इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे और इसके ऑफिशियल वेबसाइट का भी लिंक हमने दे रखा है, क्योंकि ये जो वैकेंसी है ये वैकेंसी है दोस्तों वॉक इन रिक्रूटमेंट एक्सरसाइज को लेकर, यानी कि आप जो है आवेदन कर सकते हैं वो छात्र जो कि सीधी भर्ती में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, चाहे वो मेल हो या फीमेल कैंडिडेट हो। इसके लिए हर एक अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग वैकेंसीज के लिए हाँ वेरियस पोस्ट दिए गए हैं, जहाँ से आप लोग यहाँ से सारी डिटेल चेक भी कर सकते हैं। पोस्ट की बात करें यहाँ पे तो टर्मिनल मैनेजर के पोस्ट हैं और डिप्टी टर्मिनल मैनेजर के पोस्ट हैं और ड्यूटी मैनेजर के पोस्ट हैं, जूनियर एग्जीक्यूटिव टेक्निकल के पोस्ट हैं, रैंप सर्विसेज एजेंट के पोस्ट हैं, utility agent cum ramp driver के पोस्ट हैं, कस्टमर एजेंट के पोस्ट हैं। और अगर हम बात करें हैंडीमैन की या हैंडी वुमेन की तो यहाँ भी उनके लिए पोस्ट है। तो ये इनके इन सब के लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, तो जो भी छात्र यहाँ पे दसवीं पास हैं मैं उनसे कहना चाहूँगा कि आप इस पोस्ट के लिए यानी कि हैंडी मैन या वुमेन के लिए आप अप्लाई करें। और जो छात्र यहाँ पे utility agent cum ramp driver के लिए आवेदन करना चाहते हैं वो छात्र भी यहाँ पे दसवीं कक्षा पास हैं तो आवेदन कर सकते हैं। लेकिन ड्राइवर का पोस्ट है तो भाई आपके लिए यहाँ पे जो है हैवी मोटर व्हीकल का लाइसेंस आपके पास होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। मैं आगे सारी डिटेल बताऊंगा, ये वैकेंसीज का डिटेल है यहाँ पे, आप लोग इसको चेक भी जरूर कर लीजिएगा। अब यहाँ से क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया और सैलरी कितनी मिलेगी और एज क्राइटेरिया क्या है, इन सब के बारे में बताऊंगा। फीस चार्ज भी लिया जा रहा है किन किन छात्रों से आवेदन करने के लिए, ये भी डिटेल आपको यहाँ से मैं बताने जा रहा हूँ, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों अगर आप बिहार के किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आप जुड़ सकते हैं बिहार के इस लर्निंग प्लेटफॉर्म पे, जो कि आपके लिए यहाँ पे अनअकैडमी लेकर आया है दोस्तों आपके लिए एक बेहतरीन ऑफर, जो कि अनअकैडमी के इस एप्लीकेशन पे आप लोग जाके चेक भी कर सकते हैं। अपने मोबाइल नंबर से रजिस्टर करें, बी पी एस सी गोल सेलेक्ट कर लें और यहाँ पे सब्जेक्ट चूज कर लें और एक रेफरल कोड यहाँ पे जो दिया गया है इस रेफरल कोड का इस्तेमाल करें यहाँ पे, जो कि जितेंद्र टेन है, जिससे कि आपको हर कोर्स पे टेन परसेंट का डिस्काउंट भी अवेलेबल कराया गया है। जो भी छात्र बिहार दरोगा मेंस की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए सत्रह से लेकर चौबीस अप्रैल तक दोपहर दो बजे ये आपको प्रैक्टिस सेट यहाँ पे कराया जा रहा है हिंदी और जी एस के पेपर को लेकर, जो कि मेंस में आपके ये पेपर होंगे। बिहार स्पेशल ये जो सेक्शन है ये आपके बी पी एस सी और बिहार दरोगा मेंस दोनों के लिए ही फायदेमंद होगा। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों छब्बीस अप्रैल को शाम आठ बजे अभिमन्यु सर के साथ।
दोस्तों आप सभी को बता दें कि जो बिहार सी डी पी ओ का फॉर्म भरे हैं छात्र, पंद्रह मई को उनका एग्जाम है और पंद्रह मई को सी डी पी ओ का जो टेस्ट दे रहे हैं छात्र, उनके लिए टेस्ट सीरीज लेकर आया गया है। दस अप्रैल को शाम को छः से आठ बजे के बीच में इस लाइव टेस्ट सीरीज को देखना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। साथ ही आप अगर चाहते हैं कि प्लस फीचर कोर्सेज में आप ज्वाइन करें तो वहाँ पे आपको फ़ायदा होगा लाइव टेस्ट सीरीज का, आंसर राइटिंग जो कि मेंस के लिए बताया जाता है, टिप्स एंड ट्रिक्स और स्टडी मटेरियल वगैरह आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। मेंटरशिप और गाइडेंस के भी यहाँ पे अवेलेबिलिटी है, तो आप लोग यहाँ से जोड़ सकते हैं। तो आप लोग एक Referral code का इस्तेमाल करें जितेंद्र टेन, और इन सब में से कोई एक कोर्स जरूर ले लें, क्योंकि बिहार के टॉप एजुकेटर आपको यहाँ पे एक फाउंडेशन बैच भी शुरू कर रहे हैं जो कि sixty eighth B P S C, यानी कि आगे आने वाली परीक्षाओं की तैयारी आज से ही करना शुरू कर दें अगर आप लोग नए स्टूडेंट हैं या ग्रेजुएशन आपका कंप्लीट होने वाला है अगले साल, तो बिहार के टॉप एजुकेटर साथ जुड़कर यहाँ पे अपनी परीक्षाओं को और ऊंचाई पे ले जाएं। जी हाँ दोस्तों, आप एक Referral code जो कि मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने ये Referral code दे रखा है, आप यहाँ पे क्लिक करें जितेंद्र टेन और यहाँ Referral code डाल के टेन परसेंट का डिस्काउंट किसी भी कोर्स पे आप देख सकते हैं। ये कोर्सेज के प्राइजेज हैं यहाँ पे। तो this is your Unacademy, जुड़ना ना भूलें। तो पहला पोस्ट अगर हम बात करें दोस्तों इनमें से, तो डिप्टी मैनेजर का है और टर्मिनल मैनेजर का है और ड्यूटी मैनेजर टर्मिनल का है, या फिर आप जूनियर एग्जीक्यूटिव टेक्निकल का है, तो आप लोग यहाँ से देख सकते हैं। इसके अलावा रैंप सर्विस एजेंट का भी पोस्ट है जो कि आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। लेकिन मैं बात करूँगा सबसे पहले उन छात्रों के लिए जिनके लिए यहाँ पे जिनके लिए कि आप जो है अगर दसवीं कक्षा पास हैं तो आवेदन कर सकते हैं। जैसे कि हैंडीमैन या हैंडीवुमैन का कोर्स यहाँ पे जो पोजीशन है इसके लिए आपसे टेंथ पास मांगा जा रहा है। And the must have able to read and understand the English language. आपको थोड़ा सा इंग्लिश लैंग्वेज का ध्यान होना चाहिए। Salary देखिए आपको सत्रह हज़ार पाँच सौ बीस रुपये से स्टार्टिंग मिल रही है और नॉलेज आपको हिंदी लैंग्वेज का भी होना चाहिए, ये ध्यान रखिएगा, बोलने और समझ में आना चाहिए आपको। अट्ठाईस साल इसका जो है जनरल कैटेगरी के लिए एज क्राइटेरिया है, ओबीसी ओबीसी के लिए इकतीस साल है और एस सी एस टी के लिए तैंतीस साल है। तो ये इस पोस्ट के लिए आप आवेदन करें जो छात्र यहाँ पे दो सौ सतहत्तर कुल पोस्ट है यहाँ पे, कितने दो सौ सतहत्तर, इसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, एक पोस्ट है दोस्तों यहाँ पे जो कि कस्टमर एजेंट का पोस्ट है, जिसमें कि ग्रेजुएशन की डिग्री आपको चाहिए, या फिर अगर आपने यहाँ पे इस पैटर्न पे अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है ten plus two plus three के पैटर्न पर, ठीक है, with the diploma I A T A या U F T A, then you can also apply for the post. Graduate from recognise university तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। एक साल का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है आपके पास तो आपको प्रेफरेंस मिलेगा। इक्कीस हज़ार तीन सौ की Salary से आपकी स्टार्टिंग होगी। यहाँ पे जो जॉब प्रोफाइल होगा आपको टिकटिंग को लेकर या कंप्यूटराइज पैसेंजर चेक इन करने को होगा, कार्गो हैंडलिंग करने को लेकर होगा, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ से अपडेट की जाएगी। लेकिन ये इसमें एक्सपीरियंस आपका होगा तो आपको प्रेफरेंस मिलेगा यहाँ पे, बट नहीं भी है, ग्रेजुएट कैंडिडेट हैं आप, then you can go apply for this post. General candidate के लिए अट्ठाईस साल, ओ बी सी के लिए इकतीस साल, एस सी एस टी के लिए तैंतीस साल का एज क्राइटेरिया यहाँ पे मांगा गया है।
अगर हम बात करें अगले पोस्ट की तो utility agent cum ramp driver का पोस्ट है, ये छठा पोस्ट है। मैं आपको उल्टा क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि यही सारे पोस्ट हैं जिसके लिए आप छात्र आवेदन करते हैं। तो दसवीं कक्षा पास है आप यहाँ पे, तो आपको यहाँ पे ड्राइवर के इस पोस्ट के लिए आवेदन करना होगा, लेकिन साथ में आपके पास हैवी मोटर व्हीकल का ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए और इसके लिए आपको सैलरी मिलेगी उन्नीस हज़ार तीन सौ पचास रुपये। जनरल के लिए अट्ठाईस साल एज क्राइटेरिया है, ओ बी सी के लिए इकतीस साल और एस सी एस टी के लिए तैंतीस साल का एज क्राइटेरिया आपको आपको दिया गया है। तो जो भी छात्र यहाँ पे आवेदन करना चाहता है, H M V driving licence उनके पास होना चाहिए दसवीं कक्षा पास होने के बावजूद भी। अब रैंप सर्विस एजेंट का एक और पोस्ट है जहाँ पे आप जो छात्र आवेदन करना चाहते हैं उनके लिए क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है तीन साल का diploma in mechanical, electrical, production, electronics, automobile engineering में अगर आप हैं यहाँ पे, then you can apply for this post. इक्कीस हज़ार तीन सौ की सैलरी स्केल है यहाँ पे और अट्ठाईस साल आपका एज क्राइटेरिया होना चाहिए। ओ बी सी इकतीस साल, एस सी एस टी तैंतीस साल। या फिर अगर आपके पास ये कोर्स नहीं भी है तो आपने I T I कर रखा है, N C T B T के तहत तीन साल का ये कोर्स आपने मोटर व्हीकल, ऑटो इलेक्ट्रिकल में या एयर कंडीशनिंग में या डीजल मैकेनिक में या बेंच फिटर में, वेल्डर में, then you can apply for the post. आपका जो कोर्स है वो वोकेशनल कोर्स यहाँ पे स्टेट लेवल या सेंट्रल लेवल गवर्नमेंट के तहत होना चाहिए। एक्सपीरियंस है उस फील्ड में आपको, तो आप ऑल्सो यहाँ पे आपको प्रेफरेंस दिया जाएगा। हिंदी इंग्लिश का जो लोकल लैंग्वेज होता है उसका नॉलेज होना चाहिए, बोलने और लिखने समझने आना चाहिए। Candidate must carry original valid heavy motor vehicle, यहाँ भी आपसे जो है सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है। एच एम बी का ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होना चाहिए, या जो भी अप्रेंटिस में आपने ट्रेड किया है, से दिया है, उसका टेस्ट दिया है आपने, तो आपने आपके पास ये जो है सर्टिफिकेट होगा, है ना। तो एच एम बी का अगर सर्टिफिकेट है then you can apply for the post. Preference will be given to the candidate conversant with the local language. जो भी लोकल लैंग्वेज हिंदी इंग्लिश की ही बात की जा रही है यहाँ पे, तो आप अच्छे से जान लेते हैं, समझते हैं, तो आपको प्रेफरेंस यहाँ पे मिलेगा। इक्कीस हज़ार तीन सौ की सैलरी है यहाँ पे, देख लीजिएगा यहाँ से। जूनियर एग्जीक्यूटिव टेक्निकल का पोस्ट है जिसमें कि full time bachelor degree engineering का मांगा गया है, मैकेनिकल, ऑटोमोबाइल, प्रोडक्शन, इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग आपने किया है किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से, तो आप आवेदन कर सकते हैं। लोअर मोटर व्हीकल का जो है सर्टिफिकेट यहाँ से सिर्फ मांगा गया है आपसे। पच्चीस हज़ार तीन सौ की सैलरी है, अट्ठाईस हज़ार सॉरी अट्ठाईस साल आपका एज क्राइटेरिया होना चाहिए, इकतीस साल ओ बी सी के लिए, एस सी एस टी तैंतीस साल के लिए। Then you can go and apply for the post junior executive technical के लिए। या फिर आपके पास हैवी मोटर व्हीकल का भी सर्टिफिकेट है, यानी कि एच एम बी का सर्टिफिकेट रखते हैं और बारह मंथ यानी कि कम से कम एक साल का एक्सपीरियंस है आपको इन सभी लाइसेंस को लेकर आप ये या इस तरह की गाड़ियाँ चलाते हैं तो आपको यहाँ से प्रेफरेंस मिलेगा। ठीक है, preference will be given to those एक्सपीरियंस और G S equipment, vehicle, heavy earth movers equipment जो चलाते हैं छात्र, उनको यहाँ पे प्रेफरेंस मिलेगा उनको सबसे पहले। तो आप इस पोस्ट के लिए आवेदन करिए, ये अच्छी पोस्ट है आपके लिए। तीसरा पोस्ट है डिप्टी मैनेजर टर्मिनल का, जिसमें कि ग्रेजुएशन की डिग्री मांगी गई है, पैंतालीस हज़ार की सैलरी है, पचपन साल तक एज क्राइटेरिया है। बट यहाँ पे जो है आप लोगों से एक्सपीरियंस चार साल का मांगा गया है, एटलीस्ट फोर ईयर यहाँ पे मैनेजरियल या सुपरवाइजरी कैपेसिटी में आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए, जिसमें कि आप पैसेंजर को या कार्गो रिलेटेड फंक्शनलिटी को जानते हैं या एयरलाइन के थ्रू जो भी एयरपोर्ट पे ऑपरेट किए जाते हैं उन सभी के बारे में आपको नॉलेज है थोड़ा सा यहाँ पे, तो आप इसके लिए आवेदन करें। पैंतालीस हज़ार की सैलरी से स्टार्टिंग आपकी अपग्रेड की जाएगी। एक है दोस्तों डिप्टी टर्मिनल मैनेजर की, यहाँ भी ग्रेजुएशन डिग्री मांगी गई है, साठ हज़ार की सैलरी है, बट यहाँ पे जो है एक्सपीरियंस आपका छः साल का मांगा गया है। और ये जो आपका पैटर्न है इस पैटर्न पे भी हो तो चलेगा, बट ग्रेजुएट होने चाहिए, ध्यान रखिएगा। और एयरलाइन या एयरपोर्ट ऑपरेटर में या फिर B C A C approved ground handler में आपकी क्वालिफिकेशन है या फिर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आपको ये प्रेफरेंस मिलेगा यहाँ पे। पचपन साल तक का एज क्राइटेरिया यहाँ भी है। एक आखिरी पोस्ट है यहाँ पे टर्मिनल मैनेजर का, इसके लिए ग्रेजुएशन डिग्री होनी चाहिए, आठ साल का यहाँ पे एक्सपीरियंस है, तो पचहत्तर हज़ार की सैलरी यहाँ पे आपको मिलेगी, पचपन साल एज क्राइटेरिया है। तो ये सारी डिटेल तो मैंने आपको दे दी दोस्तों, सारा जानकारी यहाँ से दे दिया है। अब आपका जो सवाल बनेगा यहाँ पे कि हम इसके लिए अप्लाई कैसे करें, तो सिलेक्शन प्रोसीजर के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ये सारे डिटेल यहाँ से पढ़ने होंगे और यहाँ से आपको जानना होगा कि किस सबके लिए इंटरव्यू है, मतलब ऐसा किसी ने किसी के लिए टेस्ट रखा गया है, सबके लिए इंटरव्यू, ये सबका सबके बारे में यहाँ पे दिया गया है। आपके एक स्क्रीनिंग टेस्ट होगी बट वो आपके इंटरव्यू लेवल पे ही होगी, ठीक है। आपके ट्रेड से ही रिलेटेड ये देखिए क्वेश्चन यहाँ से बोला गया है, वो पूछा जाएगा, वो एक इंटरव्यू होगा, यानी कि walkininterview होगा, सबके लिए दिया गया, सिलेक्शन प्रोसीजर हर के लिए दिया गया है। तो यहाँ पे जो छात्र टेंथ पास है उनका एक फिजिकल टेस्ट भी लिया जा सकता है, बट यहाँ पे आपको जो लाइसेंस मांगा गया वो लाइसेंस होना चाहिए, उसके लिए आप यहाँ पे आवेदन करेंगे। तो आवेदन करने का जो प्रोसेस है दोस्तों, यहाँ पे एक अप्रैल से शुरू हो चुका है, बाईस अप्रैल तक लास्ट डेट है आवेदन करने का। तो आपको क्या करना है कि अपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं रिज्यूमे के साथ यहाँ पे इस एड्रेस पे स्पीड पोस्ट कर देना है, ठीक है। फीस यहाँ पे लग रहा है आपका पाँच सौ रुपये आवेदन करने का, तो एक डिमांड ड्राफ्ट भी आपको बनाकर भेजना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आप चेक कर सकते हैं यहाँ से, ये जो फॉर्म दिया गया है इसी पी डी एफ में आप इस एडवर्टाइजमेंट नंबर लिखिएगा, सब कुछ यहाँ पे पेस्ट कर लीजिएगा अपना, और जो है इसको भर दीजिएगा सिर्फ, और कुछ करना नहीं है इसमें आपको, और साथ में भेज देना है। यहाँ पे वर्क एक्सपीरियंस वगैरह बता दीजिएगा और उस एड्रेस पे ही इसको मेंशन कर दीजिएगा, है ना। ये सारा डिटेल आपको बताना है कि क्या क्या किया आपने क्वालिफिकेशन को लेकर, एक्सपीरियंस को लेकर। और अगर आप ओ बी सी से आते हैं तो इस फॉर्मेट में अपना जो है जो है ओ बी सी का सर्टिफिकेट बनवा लीजिएगा।
तब आपको वहाँ पे प्रेफरेंस मिलेगा। और इनकम कास्ट जो एसेट सर्टिफिकेट है, यानी कि आय प्रमाण पत्र भी आपको बनवाना पड़ेगा यहाँ पे, तो ये चीज़ें मांगी गई हैं, तो ये आप देख लीजिएगा। यहाँ पे ये है आपका certificate for the income asset को लेकर, यानी कि आय प्रमाण पत्र मांगा गया है जो। और ये आपका जो है कास्ट सर्टिफिकेट, यानी कि जो क्वालिफिकेशन है जिस कैटेगरी में आते हैं उसका सर्टिफिकेट। ये फॉर्म है आपका, ये फॉर्म को भर के आपको जो है भेज देना है बाईस अप्रैल से पहले, ठीक है। और इसके लिए जो है आप जनरल कैटेगरी में आते हैं आप छात्र, तो आपसे यहाँ पे पाँच सौ रुपये फीस चार्ज रखा गया है, ठीक है। और जो एस सी एस टी या ओ बी सी कैटेगरी से हैं यहाँ पे, सॉरी जो अदर कैटेगरी से है, फीमेल है, उनसे यहाँ पे कोई भी फीस चार्ज नहीं लिया जा रहा है, इस बात का ध्यान ज़रूर रखिएगा। सिर्फ अदर्स स्टूडेंट्स हैं जो, जैसे कि जो नॉन कैटेगरियल में आते हैं, उनसे यहाँ पे पाँच सौ रुपये फीस चार्ज लिया जा रहा है। ऑल the best. यहाँ पे अगर कोई आपका डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा। ये नोटिफिकेशन मैंने आपको शेयर कर दिया है अपने टेलीग्राम पे, तो वहाँ से जाके डाउनलोड कीजिए और इसको अप्लाई कीजिए। वॉक इन है और आपके लिए ये वैकेंसीज निकाली गई है। धन्यवाद।